नमस्कार, आप देख रहे हैं rewari update और आज 19 अगस्त का हेल्थ बुलेटिन जिला प्रशासन ने जारी कर बताया है कि जिले में आज 102 नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जबकि 12 मरीज स्वस्थ हुए हैं। आज के हेल्थ बुलेटिन की हम आपको जानकारी दें, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि रेवाड़ी शहर में आवारा पशुओं का आतंक दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है, जिसको लेकर लगातार लोग ये मांग कर रहे हैं कि रेवाड़ी प्रशासन जल्द उन्हें आवारा पशुओं की समस्या से निजात दिलाए। आपको बता दें कि आवारा पशुओं की समस्या को लेकर हमने भी फेसबुक पे अपना नंबर शेयर कर कर लोगों से कहा था कि वो अपने अपने इलाकों से फ़ोटो हमें सेंड करे ताकि जिला प्रशासन देखे और जल्द हरकत में आकर कोई ना कोई समाधान निकाले। जिसके बाद जिला प्रशासन की तरफ से मंगलवार को एडीसी की अध्यक्षता में बैठक की गई और उसमें नगर परिषद रेवाड़ी, नगर पालिका बावल और धावड़ा के अधिकारियों को निर्देश दिए गए कि जो धावड़ा में सात एकड़ जमीन नंदीशाला के लिए देखी है उसको जल्दी तैयार करे ताकि जल्द से जल्द रेवाड़ी शहर से और जो सड़क पर बेसहारा पशु है उनको वहां से उन बाड़ों में छोड़ा जा सके। इसके साथ ही आपको बता दें कि नगर परिषद की तरफ से ये कहा गया है कि उन्होंने दो दिन में करीबन 100 बेसहारा पशुओं को सड़क से हटाकर गौशाला में भेजा है या फिर बाड़े में शिफ्ट किया है, लेकिन स्थायी बाड़ा अभी कहीं नहीं है, इसलिए इधर उधर ही नगर परिषद के अधिकारी इन बेसहारा पशुओं को रोक रहे हैं। उसके बाद जब एक जगह धावड़ा में जो नया नंदीशाला बन जाएगी तो वहाँ इन पशुओं को भेजा जाएगा। इसलिए जिला प्रशासन की तरफ से चार पाँच दिन का समय और मांगा गया है कि चार पाँच दिन बाद रेवाड़ी शहर में रेवाड़ी की सड़कों पर बेसहारा पशु नजर नहीं आएंगे। अब आपको बता देते हैं कि जो आज जिला प्रशासन ने हेल्थ बुलेटिन जारी किया है उसके मुताबिक अभी तक जिले में चौंतीस हज़ार पाँच सौ चालीस सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से दो हज़ार सात सौ अड़तीस नागरिक अब तक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जा चुके हैं और इनमें से दो हज़ार तीन सौ सत्रह नागरिक संक्रमण से ठीक हो चुके हैं, जबकि सोलह मरीज अब तक कोरोना वायरस के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। फिलहाल जिले में चार सौ पाँच एक्टिव मरीज हैं, जिनमें से इकतीस विभिन्न अस्पतालों में भर्ती हैं, चालीस जिला कोविड केयर सेंटर में एडमिट हैं, जबकि तीन सौ चौंतीस मरीज होम आइसोलेट किए गए हैं। जो जिला प्रशासन की तरफ से सैंपल्स लिए जाते हैं उनमें से पाँच सौ चौदह सैंपल्स की रिपोर्ट आना भी बाकी है।
आज जो 102 नए पॉजिटिव मरीज जिले में सामने आए हैं, इनमें 43 रेवाड़ी शहर से, 22 बावल से, 19 धारूहेड़ा से, 4 सिहा से, दो दो मरीज रुद व शेखपुर और एक एक मरीज बिहारीपुर, चिरहाड़ा, देवलावास, धरन की ढानी, फतेहपुरी, जाडरा, लिसाना, मोहम्मदपुर, गोकलगढ़ व भोतवास अहीर से संबंधित है। इसके साथ ही जो 12 मरीज स्वस्थ हुए हैं उनमें 6 रेवाड़ी शहर से, 4 जाहिदपुर से और एक एक मरीज गुगोड़ और निगानियावास से संबंधित है।